सभी यूट्यूब देखने वालों से मेरा प्यार भरा नमस्कार। सत्य ही है सच की जीत चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज आपको बच्चों में बुद्धि का विकास कम हो जाना या जन्म से ही नहीं होना, उनके लिए एक बहुत ही अच्छा उपाय बताएंगे, जिसका प्रयोग करके आप बच्चे की बुद्धि का विकास कर सकते हैं। बहुत ही सरल और घरेलू छोटे-छोटे उपाय हैं जिनका प्रयोग करके आप आसानी से लाभ ले सकते हैं। तो शुरू करते हैं, नुस्खे क्या है। कुछ बच्चों में बुद्धि का विकास जन्म से नहीं होता है और कुछ बच्चों में रोगों के कारण भी बुद्धि का विकास नहीं होता है। स्नायु तंत्र का विकास न होने के कारण बुद्धि का विकास ठीक से नहीं हो पाता है। इसके लक्षण बिना किसी कारण का हंसना, बोलना और रोना आदि बुद्धि का विकास न होने के लक्षण हैं। इसका विभिन्न औषधियों से उपचार किया जा सकता है। नंबर एक, छुहारा। दो छुहारे और मिश्री को दूध में डालकर उबालकर खाने और दूध पीने से बुद्धि का पूर्ण विकास होता है। ब्राह्मी शंखपुष्पी बराबर मात्रा में लेकर ब्राह्मी रस में तीन बार भिगोकर छाया में सुखा लें। यह एक ग्राम की मात्रा में सुबह शाम घी व शहद के साथ मिलाकर काफ़ी दिनों तक चटाने से बुद्धि का विकास होता है। ध्यान रखें, शहद और घी का सम मात्रा में प्रयोग न करें। और उपाय है मुनका। दो ग्राम मुनका प्रतिदिन मिश्री मिले गर्म दूध के साथ खाने से बुद्धि का विकास होता है। शहद के साथ लगभग एक चौथाई ग्राम चांदी की भस्म सुबह शाम लेने से बुद्धि का विकास होता है और स्मरण शक्ति बहुत ही तेज हो जाती है। काजू सर्दियों में सूर्योदय से पहले खाली पेट 20 ग्राम काजू खाकर ऊपर से शहद चटाने से दिमाग तेज होता है। काली मिर्च और मिश्री बराबर मात्रा में मिलाकर पीस लें और प्रतिदिन एक कप दूध के साथ दिन में तीन बार सेवन करें। इससे दिमाग की कमजोरी दूर होती है और स्मरण शक्ति बहुत ही ज़बरदस्त बढ़ जाती है।
सेब जिन लोगों के मस्तिष्क और स्नायु दुर्बल हो और यादाश्त की कमी हो, उन्हें सेब का सेवन अवश्य करना चाहिए। इससे यादाश्त बढ़ती है और बुद्धि का पूर्ण विकास होता है। एक या दो सेब बिना छिले खूब चबा चबा कर भोजन से पंद्रह मिनट पहले खाना चाहिए। इससे आपकी पाचन शक्ति भी ठीक रहेगी और शरीर में सारी धातुओं का रस भी बनेगा। सतावर लगभग तीन से छः ग्राम सतावर की जड़ का चूर्ण दूध के साथ दिन में दो बार देने से बुद्धि का बहुत ही ज़बरदस्त विकास होता है। अशोक के पेड़ की छाल और ब्राह्मी का चूर्ण बराबर मात्रा में मिलाकर एक एक चम्मच सुबह शाम एक कप दूध के साथ नियमित रूप से कुछ माह तक सेवन करने से बुद्धि का विकास होता है। आपको छोटे छोटे कई सारे उपाय बताए हैं। आपको जो भी उपाय सरल लगे वही उपाय आप प्रयोग करें। इसी के साथ आपने अपना कीमती समय देकर मेरा वीडियो देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।